हेलो फैंग्स, आइम शिखर शिर्वासकॉप, वेल्कम बैक टू मैं कीचिल, फैंग्स, आज मैं आप लोगों के साथ रोस कुल्फी की रेस्पी शेयर कर रही हूँ, रोस कुल्फी बनाने के लिए हमें क्या कर चाहिए, चलिए देखते हैं, इसके लिए लिया है मैंने half return milk, milk हमारा full fat milk होना चाहिए, मलाई वाला दूद होना चाहिए, इसके अलावा मैं इसमें शक्कर ले रही हूँ, आप देख रहे होंगे, पॉन का टोरी मैने शक्कर लिया ह ये भी अपने आप में थोड़ा सा मीठा होता है, इसलिए मैं शक्कर की कॉंटिटी बहुत ज्यादा नहीं ले रही हूँ, कुछ और्मन्स हैं, जिसे मैंने बारी काट की रखा है, इसके अराबा मैं घर की इमलाइका यूज़ कर रही हूँ सबसे पहले हम दूद्ध गर्म होने रखते हैं, दूद्ध हमारा बहुत अच्छी तथा से उबल चुका है, अब इसमें मैं पॉन काटोरी शकर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हम शुगर सिरप डालेंगे, इसलिए मैं रोज सिरप डालेंगे, इसलिए शकर हम कम डालेंगे क्योंकि रोज सिरप भी मीठा होता है, एक कटोरी शकर मैंने इसमें डाली है, अब इसे हम 5-10 मिनट तक के अच्छी तरह से पकाएंगे, आज हम थोड़ी सी धीमी करेंगे, फ्लेम थोड़ा सा लो कर दे, यह देखिया फ्रैंस, दूद हमारा उबलते हुए 10-15 मिनिट हो च के छुपलफी के मिक्षर को थोड़ा हम थंड़ा होने रखते हैं, थंड़ा होने के बाद मैं रोज सिरप एड़ा होका हो चुका है, अब इसमें हम रोज सिरप गखा रहें के रखाया, यह देख्व भी मिक्षे ताक पकग जाएंग थोड़ा सा और डाले, एक चमच और मैं रो सिरफ इसमें एड़ कर रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ये सेट होने के बाद हमारी कुलफी का रंग लाइट हो जाएगा, अभी मिक्षर का रंग थोड़ा डार्प दिख रहा है, सेट होने के बाद ये लाइट हो जाएगा, और कुलफी के मोल्स इस तरह से मार्केट में आते हैं, कुलफी के मोल्स में इसे डालेंगे, इसके अलावा यदि कुलफी के मोल्स नम हो तो हम इस तरह से पेपर कप में भी कुलफी सेट करने रख सकते हैं, मैं आपको इसमें सेट करना बता रही है, ये देखे फ्रैंस, इसे ह मैं इतना इतना भरते जाएंगे और इसे हम 9-8 घंटे के लिए सैट होने रखेंगे इस तरह से सभी मोल्ट को भर लूँगी कि यह देखे फ्रेंड्स पहने सभी पेपर कब भर लिये हैं यह कुल्फी के इसतरह से मोल्ट साते आदे हैं इने भी हम भर लें कल मैं आपको बतात को रोस-कुलफी की रेसिपी बताई थी हमारे रोस-कुलफी बहुत अची तरह से यह ले लेक्षे हो चेकी है अब इसे हम डी-मोल्ट करेंगे डी-मोल्द करने से तहले इसले एस तरह से ऐस्ड-वे एंसर्ट करेंगे पेपर कप में भी ने पीजी पास के मोल्टि नहीं रहे हैं , और लिभी बनकी के कट माँए है, इसने कि ना पास के किलेंगे की erोल काया है यह देखे हमारी रोज कुल्फी कितनी अच्छी तरह से सयख हो चुई है सभी सांचे को de-mold करूंगी पेपर में इस तरह से हलका सा कट लगा लें और फिर हम पेपर भी इस तरह से अलग कर सकते हैं हमारी कुल्फी बहुत यह देखे कुलफी भी मोल्ड करेंगे इस तरह से हम आइस्पी मिक्स्टिक अंदर इंसर्ट करेंगे हलके से थोड़े से पिष्टे से हम इसे गार्निश करेंगे फ्रेंड्स रोस कुलफी की यह रैसिपी यदि आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक करें कि अच्छी देने प्रेंगे आपको को अच्छी लियक्तर करेंगे